आज हम भूगोल के प्रकृति और उसके दायरों के बारे में समझने का प्रयास करेंगे कि भूगोल कहते किसे हैं, भूगोल का जो है वो प्रकृति क्या है और उसके ब्रांचेज क्या-क्या हैं जो कि भूगोल से संबंधित हैं। पहले हम परिचय को देखते हैं। तो भूगोल शब्द का प्रथम प्रयोग जो है वो तीसरी शताब्दी में ईसा पूर्व में यूनानी विद्वान एराटोस्थनीज ने किया था। उन्होंने भूगोल नामक पुस्तक लिखी। भूगोल के जनक कहे जाने को लेकर बहुत सारे जो है भूगोलवेत्ताओं में एक मत नहीं है, लेकिन ये सभी लोग स्वीकार करते हैं कि यूनानी विद्वान हिकैटियस को भूगोल का जनक माना जाता है, क्योंकि वो पहले से विद्वान है जिसने भूगोल के बारे में काफ़ी ज़्यादा ही योगदान किया, तो इसीलिए जो है उनको भूगोल का जनक कहा जाता है। लेकिन आधुनिक भूगोल की बात करेंगे तो उसमें जो है इरेटोस्थनीज का नाम आता है। और भूगोल शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग वो जो इरेटोस्थनीज ने किया था, इसीलिए उसको आधुनिक भूगोल का भी जो है उसे जनक कहते हैं। अलेक्जेंडर वॉन हुम्बोल्ट और कार्ल रिटर को आधुनिक भूगोल का संस्थापक के रूप में जाना जाता है। भूगोल दो शब्दों से मिलकर बना है, है ना, जियो और ग्राफी से मिलकर बना है, जिसका अर्थ है पृथ्वी और ग्राफी, जिसका अर्थ होता है वर्णन करना। इस प्रकार भूगोल का सामान्य अर्थ है विज्ञान की वह शाखा जो पृथ्वी के बारे में हमें बताती है। हम यहाँ पे कुछ विद्वानों के द्वारा दिए जाने वाले परिभाषा को देखेंगे जिन्होंने भूगोल को काफ़ी ज़्यादा जो है विस्तृत व्याख्या करने का प्रयास किया है। उसमें पहला जो है कि कांट है। कांट महोदय ने कहा कि भूगोल पृथ्वी के अध्ययन के रूप में है। एडवर्ड जो है एकरमैन के अनुसार भूगोल पृथ्वी की सतह पर स्थानिक वितरण और अंतः संबंध का अध्ययन है। मार्थे के अनुसार भूगोल वितरण का विज्ञान है। अल्फ्रेड हेटनर ने बतलाया है कि भूगोल पृथ्वी की सतह के क्षेत्रीय विभेदन का अध्ययन है। और मैकिंडर ने बताया है कि भूगोल मनुष्य और उसके पर्यावरण के बीच अंतःक्रिया का अध्ययन है। बोमन ने भी कहा है कि भूगोल हमें बताता है कि क्या, कहाँ, क्यों और किससे बना है। इन्होंने भूगोल में हर चीज़ को जो है उन्होंने काफ़ी ज़्यादा विस्तृत व्याख्या करने का प्रयास किया। और रेटजेल के अनुसार भूगोल मनुष्य और प्रकृति पर्यावरण के बीच संबंधों को परिदृश्य का अध्ययन है। यानी इस पूरे परिभाषा के बारे पूरे, पूरे परिभाषा को अगर हम समझने का प्रयास करें तो पृथ्वी और मानव के बीचों का जो संबंध है और उस पर मानव का क्या प्रभाव पड़ता है और मानव का पृथ्वी पर क्या प्रभाव पड़ता है, दोनों के जो अंतर संबंध है उसी को हम लोग भूगोल के रूप में जानते हैं। तो हम भूगोल की प्रकृति को समझने का प्रयास करते हैं तो भूगोल की जो प्रकृति है वो स्थिर होकर ना होकर अत्यंत गतिशील है। भूगोल की प्रकृति भौतिक पर्यावरण और मानव पर्यावरण दोनों हैं। हालांकि समय बीतने के साथ साथ भूगोल का अर्थ और दायरा नाटकीय रूप से बदल भी गया है। इस प्रकार यह प्रकृति और मानव संबंधों के एक एकीकृत अध्ययन से संबंधित है। इसकी छाप भोजन, वस्त्र, आवास और व्यवसाय पर देखी जा सकती है। यानी मानव जो एक्टिविटी करता है उस पर भूगोल का बहुत ज़्यादा ही प्रभाव पड़ता है। भूगोल पृथ्वी पर प्रकृति और मानवीय घटनाओं के में स्थानिक और स्थानिक भिन्नता का अध्ययन करता है। भूगोल के विशेष कौशल स्थान के महत्व और चीज़ों और घटनाओं के स्थानिक संबंध से संबंधित है। भूगोल इन दोनों प्रश्नों का समाधान करता है कि विशेष स्थानों पर घटनाएं कहाँ और क्यों घटित होती है। भूगोल कला और एक विज्ञान दोनों है, मतलब कि ये साइंस से भी रिलेटेड है और आर्ट से भी रिलेटेड है, दोनों चीज़ों से वो रिलेटेड है। भौतिक भूगोल जैविक से लेकर के मानवीय घटक घटनाओं की विशाल श्रृंखला से भी संबंधित है। यानी पूरा भौतिक और जैविक और अजैविक सारे चीज़ों से ये रिलेट करता है भूगोल। हमें बताता है कि इन सब कैसे एक दूसरे से संबंधित है। चार क्षेत्र खास करके पृथ्वी पर जो उपलब्ध हैं, स्थल मंडल, वायुमंडल, जल जल मंडल और जीव मंडल भौगोलिक पर्यावरण का निर्माण करते हैं। ये सारे जो मिल करके आपस में क्या करते हैं, भौगोलिक पर्यावरण का निर्माण करते हैं और यह भूगोल को अत्यधिक अंतः विषय बनाता है जो ज्ञान के कई अन्य क्षेत्रों में योगदान देता है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो इसका जो nature है वो पूरी तरीके से भौतिक भूगोल और मानव भूगोल के बीच का जो संबंध है उसको बतलाने का प्रयास करता है, जिसमें कि पूरे वातावरण को और पूरे जो मनुष्य के जो आर्थिक क्रियाकलाप है उन दोनों के संबंधों को बतलाने का प्रयास करता है भूगोल। अब नेक्स्ट देखते हैं कि इसके विषय क्षेत्र। तो जो भूगोल का जो विषय क्षेत्र वो काफ़ी बड़ा है और ये कहीं ना कहीं हर एक क्षेत्रों से संबंधित है, हर एक विषय से संबंधित है। इसमें जो है प्राचीन काल में भूगोल केवल स्थानों अथवा प्राचीन के वर्णन तक ही सीमित था, लेकिन समय के बदलने के जैसे समय बदला है, आधुनिक समय में स्थानों या सतह के अध्ययन के साथ साथ लोगों और उनके पर्यावरण के बीच संबंधों का भूगोल का विषय बन गया गया है साथ में धीरे धीरे, जो कि बहुत बड़ा ही परिवर्तन हुआ है। क्योंकि भूगोल जो है पहले एक विषय के रूप में नहीं था, बाद में इसको भूगोल विषय के रूप में स्थापित किया गया है और आज के समय में भूगोल के बहुत सारे ब्रांच हो गए हैं जिसको कि हम समझने का प्रयास करेंगे। भूगोल जो है मधुमक्खी के समान होता है, है ना, जिसमें हर वह हर फूल से शहद इकट्ठा करने का प्रयास करता है। जैसे मधुमक्खी है जो हर फूल से क्या करती है, शहद को इकट्ठा करती है, उसी प्रकार से जो भूगोल है प्रत्येक विषय से कुछ न किसी प्रकार से संबंधित जरूर है। तो हम आगे समझने का प्रयास करेंगे। भूगोल को मुख्यतः दो भागों में बांटा गया है। पहला जो है वो physical geography, दूसरा जो है वो human geography, यानी भौतिक भूगोल और मानव भूगोल। तो पहले हम भौतिक भूगोल के बारे में समझते हैं। पहला जो है वो जियोमॉर्फोलॉजी है, क्लाइमेटोलॉजी है, ओशिनोग्राफी है, बायोजियोग्राफी है, सॉइल geography है और एस्ट्रोनॉमिकल geography है। तो जियोमॉर्फोलॉजी में हम पृथ्वी के जो संरचना है और उसका जो फिजियोग्राफी है उसको हम समझने का प्रयास करते हैं। उसमें विभिन्न प्रकार के जो स्ट्रक्चर है उसका निर्माण कैसे हुआ है भूगोल में, जियोमॉर्फोलॉजी में ये समझने का प्रयास करते हैं। क्लाइमेटोलॉजी में क्लाइमेट के विभिन्न जो विशेषताएं हैं उसको बतलाने का प्रयास किया जाता है। ओशिनोग्राफी, ओशिनोग्राफी में समुद्र के विभिन्न जो परिदृश्य परिदृश्य हैं, है ना, उसमें जो जीव हैं, जंतु हैं और समुद्री पारिस्थितिकी, उसकी विशेषताओं, उसकी समस्याओं और उसके निराकरण की बात करता है। बायोजियोग्राफी यानी जीव भूगोल में, है ना, जीवों से संबंधित अध्ययन किया जाता है, जिसमें उसके आवास, है ना, उसकी जो है बिहेवियर, उसका जो है विशेषता और उसके आवास पे साथ साथ उसके जो है समस्याएँ और उसके निराकरण की भी बात करता है। सॉइल geography में सॉइल की उत्पत्ति से लेकर के, है ना, सॉइल के प्रकार से लेकर के सॉइल की समस्याओं और उसके निराकरण की भी बात करता है। एस्ट्रोनॉमिकल geography यानी जो है वो अंतरिक्ष भूगोल है, जिसमें कि अंतरिक्ष के जो विभिन्न आयाम हैं वो उसको पूरा दिखाने का प्रयास करता है कि अंतरिक्ष में कौन सी वस्तुएँ कहाँ, कैसे और किस प्रकार से जो है वो संबंधित है, है ना। अब आते हैं human geography में। तो human geography में जो पहला वो है एंथ्रोपोजियोग्राफी है, जिसमें कि मानव से संबंधित जो विभिन्न प्रकार के जो क्रियाकलाप हैं उसको समझाने का प्रयास किया जाता है, है ना। कल्चरल geography, सांस्कृतिक भूगोल, जिसमें मानव के विभिन्न सांस्कृतिक जो इकाइयाँ हैं उसकी विशेषताएं हैं अलग अलग क्षेत्रों के, उसको समझाने का प्रयास किया जाता है। सोशल geography, है ना, मानव के एक सामाजिक प्राणी भी है, तो मानव जो एक सामाजिक प्राणी होता है तो समाज में उसके विभिन्न प्रकार के जो विशेषताएं हैं और प्रत्येक जो समाज है पूरे विश्व में बटा अलग अलग है ना, तो उसमें उसकी विशेषताओं के बारे में वर्णन किया जाता है, है ना, उसकी nature के बारे में समझा जाता है और उस वो किसी चीज़ों से वो ग्रसित है या फिर वो कैसे प्रभावित होती हैं पर्यावरण और जो है वो उस अपने सोसाइटी के आसपास से, उसको समझाने का प्रयास किया जाता है। पॉपुलेशन geography, जनसंख्या के विभिन्न आयाम, जिसमें कि जन्म दर, मृत्यु दर, सेक्स रेशियो, है ना, ये सब उसमें समझाने का प्रयास किया जाता है। और पॉपुलेशन कैसे ग्रोथ होती है और पॉपुलेशन की क्या समस्याएँ हैं, पॉपुलेशन समस्या के निराकरण क्या है, इन सब चीज़ों को बतलाने का पॉपुलेशन geography में काम किया जाता है। इकोनॉमिकल geography में चूँकि मानव एक आर्थिक प्राणी है तो वो आर्थिक गतिविधियाँ करता रहता है, तो उसके जो आर्थिक गतिविधियों का जो विस्तृत अध्ययन किया जाता है वो किया जाता है आर्थिक भूगोल में। दूसरा जो है वो पॉलिटिकल geography है। पॉलिटिकल geography में जो कंट्री हैं उसके विभिन्न बाउंड्री के बारे में बतलाया जाता है, है ना, राज्यों का गठन कैसे होता है, है ना, राज्य होते क्या हैं और राज्य का बंटवारा होने से क्या उसके इम्पैक्ट पड़ते हैं, ये सब। और जो है समुद्री सीमा क्या है, समुद्री सीमा कहाँ तक होती है, और जो विभिन्न प्रकार के जो जियो पॉलिटिक्स उसमें जो स्टडी होती है, जो भू राजनीति पूरे विश्व में कैसे काम करता है, इन सब चीज़ों को समझाने का प्रयास पॉलिटिकल geography में किया गया है। हिस्टोरिकल geography में भूगोल की ऐतिहासिक विकास के बारे में चर्चा की जाती है कि भूगोल कैसे कैसे विकास हुआ है, उसका डेवलपमेंट कैसे कैसे हुआ है, है ना, और वो प्रेजेंट में क्या लेकर उपस्थित है, यानी उसके डेवलपमेंट की बात की जाती है जो कि पुराने जो ऐतिहासिक समय में जो की गई है उसके बारे में। सेटलमेंट geography, मानव के जो आवास हैं उसके अलग-अलग स्थानों पर उसके अलग-अलग प्रकार होते हैं, तो उसके जो प्रकार और पैटर्न को समझने का यहाँ पे इसमें प्रयास किया जाता है, उसको बतलाने का प्रयास किया जाता है कि मानव का जो आवास है वो स्थान और जगह, स्थान और इन्वायरमेंट का स्थान, इन्वायरमेंट के कारण कैसे कैसे उसमें परिवर्तन होता है और किस प्रकार से वो पर्यावरण को प्रभावित करते हैं। अर्बन geography, ये शहरी भूगोल है जिसमें शहरों के विभिन्न आयाम के बारे में प्रदर्श जो है वो बतलाता है और साथ में ये समझाने का प्रयास करता है कि अर्बन जो है, अर्बन का जो विकास वो कैसे होता है, उसके क्या-क्या क्राइटेरिया हैं, है ना, और प्रत्येक शहरों की अलग-अलग विशेषता होती है, यानी शहरों के जो पूरी की पूरी जो geography है उसको बतलाने का प्रयास करता है अर्बन geography. उसी प्रकार से जो है ग्रामीण भूगोल है, urban geography, sorry rural, rural geography, जो ग्रामीण भूगोल है, ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक क्षेत्रों के जो अलग-अलग शहरों के जो प्रकार हैं, उसके पैटर्न हैं, है ना, उसको समझाने का प्रयास करता है और साथ में उनका जो प्रभाव कैसे पड़ता है भूगोल में, ये सब भी बतलाने का प्रयास करता है। तो इस सारी बिंदुओं से आप ये समझ सकते हैं कि भूगोल का जो दायरा है वो कितना बड़ा है और प्रत्येक जो ब्रांच है कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड है।